मैं रामचरण कुशवाहा, खरेला महोबा डिस्ट्रिक्ट से Bhagwan Buddha competition में आप सभी का स्वागत है। मैं रामचरण कुशवाहा, खरेला महोबा डिस्ट्रिक्ट से यूपीएससी के आल सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। आज देखते हैं C SAT C SAT UPSC में सी सेट का एक बहुत बड़ा सी सेट की बहुत बड़ी भूमिका होती है, जिसमें तैंतीस परसेंट नंबर लाने होते हैं पासिंग मार्क के लिए। इसलिए आज देखते हैं कैलेंडर। कैलेंडर में होता क्या है, देखिएगा। वर्ष, एक वर्ष में बारह माह होते हैं, हर कोई जानता है। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, हर कोई जानता है। तीन सौ पैंसठ या छाछठ दिन होते हैं। लेकिन जो क्वेश्चन आता है कि किस दिन कौन सा दिन होता है, बस इसको जानने के लिए हम प्रयास करेंगे। वर्ष दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक साधारण वर्ष, नंबर दो लीप वर्ष। नंबर दो लीप वर्ष। साधारण वर्ष में 28 की फरवरी होती है और लीप वर्ष में 29 की फरवरी होती है। बस इतना ही फर्क है। अब 28 और 29 फरवरी के क्यों दिन होते हैं, 30 क्यों नहीं होते हैं, इसमें थोड़ा सा जानने का प्रयास करते हैं। सात सात सौ शताब्दी पूर्व, सात सौ शताब्दी पूर्व जो हमारा कैलेंडर जारी हुआ उसमें मार्च का पहला माह रखा गया। जो हिंदुओं का पंचांग होता है, हिंदू कैलेंडर होता है, वो मार्च से ही चालू होता है। तब सात सौ शताब्दी में भी मार्च से चालू हुआ और दिसंबर तक चला। आखिरी में दिसंबर हुआ। लेकिन कुछ दिन बाद उनसठ दिन शेष बचते हैं। जब उनसठ दिन शेष बने, ये उनसठ दिन जनवरी और फरवरी में जोड़ दिया गया। जनवरी के तीस दिन और फरवरी के उनतीस दिन, ये जनवरी के तीस दिन और फरवरी के उनतीस दिन। फिर थोड़ा परिवर्तन हुआ, समय घटने बढ़ने लगे दिन, तो इसमें भी परिवर्तन कर दिया गया। जनवरी को इकतीस दिन कर दिया गया और यहाँ अट्ठाईस दिन कर दिया गया।
ठीक, तो 28 और 29 की फरवरी होने लगी और 31 की जनवरी। क्योंकि बहुत से लोगों को ये भी जानकारी नहीं होगी कि हमारा जो कैलेंडर है वो जनवरी से चालू हुआ है कि मार्च से। जो परिवर्तन हुआ वो दिनों का फरवरी में हुआ, 28 या 29 दिन की फरवरी हुई। 28 दिन की ही क्यों नहीं मनाई गई, 28 दिन की फरवरी क्यों नहीं मनाई जाती है, 29 दिन की क्यों मनाई जाती है, 29 या 28 दिन की क्यों मनाई जाती है? तो इसका एक रीज़न था कि जो आखिरी माह होगा फरवरी का, जो वर्ष का आखिरी माह होता परिवर्तन उसी में होगा। तो फरवरी में परिवर्तन किया गया, बीच में परिवर्तन नहीं किया गया। लेकिन जो ये कैलेंडर फिर जारी हुआ, फिर इसे जनवरी के हिसाब से चालू कर दिया गया। तो जनवरी से स्टार्टिंग हुआ और दिसंबर पर ख़त्म हो गया। इसके बाद इसमें एक जानने का प्रयास और करते हैं कि अगर आपका एक माह में दिनों का, दिनों की पुनरावृत्ति होती है तो वर्षों में माह की पुनरावृत्ति होगी। अगर एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, एक माह में तीस दिन होते हैं या इकतीस दिन होते हैं, किसी में इकतीस दिन का होता है और इसे माना जाता है तीस दिन। अगर माह में दिनों की पुनरावृत्ति होती है तो वर्षों में, कई वर्षों में माह की पुनरावृत्ति होगी। फिर वर्षों की पुनरावृत्ति होती है, फिर वर्षों की पुनरावृत्ति होती है तो आखिरी के लास्ट टू डिजिट, दो अंक, लास्ट के दो अंक जो होंगे उसमें चार का भाग दिया जाता है, चार से विभाजित किया जाता है। अगर आपका शेष, शेष एक बचता है तो उसमें छः जोड़ते हैं। अगर शेष एक बचता है तो जोड़ते कितना है, छः जोड़ते हैं। तो आने वाला जैसे 2021 लास्ट में चार का भाग दिया, चार पंचे बीस, एक बचता है शेष, एक शेष बचा तो छः जोड़ देंगे तो इक्कीस सौ छः सत्ताईस, जो 2027 का कैलेंडर होगा वही 2021 का कैलेंडर है। जो 2021 का कैलेंडर है वही 2027 का होगा। इसके बाद अगर दो या तीन शेष बचता है, चार का भाग देने पर दो या तीन शेष बचता है तो उसमें 11 जोड़ते हैं। अगर दो या तीन शेष बचता है तो उसमें 11 जोड़ते हैं। जैसे 2022, 22 में दो शेष बचेगा तो 11 जोड़ देंगे। 22 में 11 जोड़ते हैं तो 33 होता है। जो 2022 का कैलेंडर होगा वो 2033 का कैलेंडर होगा। अगर शेष शून्य बचे, मतलब पूरा पूरा भाग चला जाए तो शेष शून्य रहता है। जब शेष शून्य होगा, जीरो होगा, तो उसमें 28 जोड़ते हैं, 28 जोड़ते हैं। एक संयोग बनता है कि हमारी इंडिया की जो टीम थी, पहला वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी में पहला वर्ल्ड कप जीती, पहला विश्व कप उन्नीस सौ तिरासी में जीती और दूसरा वर्ल्ड कप 2011 में जीती। दोनों का जो अंतर हुआ वो 28 वर्ष हुआ। मतलब कि जो कैलेंडर 2011 का है वही कैलेंडर उन्नीस सौ तिरासी का है, जो कैलेंडर उन्नीस सौ तिरासी का है वही 2011 का हुआ। जो 2011 में जो दिन आए वही दिन उन्नीस सौ तिरासी में आए। तो हमारा ये संयोग बना कि दो हज़ार तिरासी में भारत ने वर्ल्ड कप जीता, तो संयोग बना 2011 में इक्कीस साल बाद वही पुनः पुनरावृत्ति हुई और 2011 में फिर विश्व कप हमारा, हमारी भारत की टीम ने विश्व कप जीत लिया। चाहे पंचांग हो या नक्षत्र हो या तिथि हो, सब 28 वर्ष बाद एक सी पुनरावृत्ति होने लगती है। इसके बाद देखते हैं कि अगर 1 जनवरी 2021 को शुक्रवार है तो 31 दिसंबर 2021 को भी शुक्रवार होगा। 1 जनवरी 2021 को शुक्रवार है तो 31 दिसंबर 2021 को भी शुक्रवार होगा।
इसका मतलब ये हुआ कि जिस दिन हमारा साल का पहला दिन होता है, वही दिन हमारी साल का अंतिम दिन होगा। मतलब हमारा पहला दिन शुक्रवार को हुआ है, पहली जनवरी शुक्रवार को हुई है, तो जो साल का अंतिम दिन होगा इकतीस दिसंबर, वो भी शुक्रवार को पड़ेगा। इसके बाद ये साधारण वर्षों में होता है। लीप वर्ष में एक दिन और जुड़ जाता है। देखते हैं कैसे जुड़ता है। एक जनवरी 2022 को शनिवार है, तो 31 जनवरी वो 31 दिसंबर 2022 को भी शनिवार होगा। 1 जनवरी 2023 को रविवार है, तो 31 दिसंबर 2023 को भी रविवार होगा। 1 जनवरी 2024 को सोमवार है, तो 31 दिसंबर 2024 को क्या सोमवार होगा? विचार करें, सोमवार नहीं होगा। क्यों? ये 2024 है, ये लीप वर्ष है, इसलिए 31 दिसंबर को क्या होगा? मंगलवार। देखिएगा, ये हम कैलेंडर आपको दिखाते हैं, जनवरी 2021 का है। 1 जनवरी शुक्रवार को पड़ती है, 1 जनवरी शुक्रवार को है और 31 दिसंबर, 31 दिसंबर भी शुक्रवार को पड़ता है, 31 दिसंबर शुक्रवार को पड़ता है। देखते हैं 2020 का कैलेंडर, ये लीप वर्ष है 2020। 2020 का पहली जनवरी एक बुधवार को है, तो 31 दिसंबर 2020 गुरुवार को पड़ती है, क्योंकि एक जुड़ गया इसमें, लीप वर्ष में एक जोड़ दिया गया। बुधवार को 1 जनवरी थी, 31 दिसंबर को गुरुवार पड़ता है। 2020 लीप वर्ष है, इसलिए इसमें एक जोड़ दिया गया है।
अगर एक जनवरी क्वेश्चन आता है, एक जनवरी 2021 को शुक्रवार है तो एक जनवरी 2022 को कौन सा दिन होगा? तो आप देखिएगा, एक जनवरी 2021 को शुक्रवार है तो 31 दिसंबर 2021 को भी शुक्रवार होगा, इसलिए इसमें एक जोड़ देते हैं। वही दिन निकालने के लिए एक जोड़ देते हैं तो शुक्रवार की जगह आपका क्या आ जाएगा? शनिवार। एक जनवरी 2022 को शनिवार है, बिल्कुल है, एक जनवरी 2022 को शनिवार है, तो एक जनवरी 2030 को, एक जनवरी 2023 को क्या होगा? रविवार होगा। एक दिन जोड़ दिया गया तो वही दिन एक जनवरी एक जनवरी आ जाता है। एक जनवरी 2022 को शनिवार है तो एक जनवरी 2023 को रविवार होगा, एक जोड़ दिया गया। अगर दिसंबर को पूछता, एक दिसंबर, एक जनवरी 2022 को शनिवार है तो इकतीस दिसंबर को, इकतीस दिसंबर 2022 को कौन सा दिन होगा? तो आपका होता जिस दिन शुरू वही दिन खत्म, शनिवार होता। अगर लीप वर्ष है तो उसमें एक जोड़ देते हैं, एक जोड़ देते हैं इकतीस दिसंबर के लिए। अगर एक जनवरी दिया गया है और लीप वर्ष होने के बाद फिर एक जनवरी पूछता है तो उसमें दो जोड़ देते हैं। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो उसे शेयर करें, लाइक करें। मैं रामचरण कुशवाहा खरेला महोबा डिस्ट्रिक्ट से यूपीएससी के आल सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। मेरा contact number double nine five six seven eight two four five six, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर और व्हाट्सएप नंबर है। कृपया इस पर आप संपर्क करके संपर्क कर सकते हैं। मैं रामचरण कुशवाहा खरेला महोबा डिस्ट्रिक्ट। जय हिंद, जय भारत।